आज मैं बना रही हूँ मंचूरियन की बहुत ही टेस्टी रेसिपी और इसे आज हम बनाएँगे सूजी से तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। तो मंचूरियन बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे हमें एक पैन या कढ़ाई लेनी है और इसके अंदर डालेंगे एक कप पानी, एक चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे, स्वाद के अनुसार नमक यानी आधी चम्मच मैंने नमक डाला है और एक चम्मच इसके अंदर हम तेल डालेंगे। गैस की फ्लेम को यहाँ पे हम हाई रखेंगे। जब पानी के अंदर उबाल आ जाएगा तो हम गैस की फ्लेम को मीडियम रख देंगे। पानी के अंदर उबाल आ चुका है तो हम डालेंगे इसके अंदर यहाँ पे सूजी। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा कप सूजी। तो मेजरमेंट को आपको ध्यान रखना है कि एक कप पानी के अंदर आधा कप सूजी। अब यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम रखा है और इसे हमें अच्छे से लगातार इसको चलाते रहना है। जब तक चलाना है, जब तक ये जो सूजी है वो अच्छे से डो फॉर्म में ना आ जाए। तीन से चार मिनट के बाद में सूजी वो अच्छे से डो फॉर्म में आ चुकी है तो गैस को हम बंद कर देंगे। अब जिस बर्तन के अंदर यहाँ पे हम सूजी को सेट करेंगे तो उसके चारों तरफ़ अच्छे से हमें तेल लगा लेना है। तेल की जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे हमें स्पैचुला से अच्छे से सेट कर लेना है। इसे हमें ज़्यादा मोटा नहीं रखना, जैसे हम पनीर मंचूरियन बनाते हैं, जितनी साइज़ आप पनीर की रखते हो बस उतना ही हमें इसको पतला रखना है। और इसे हमें पंद्रह मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। और पंद्रह मिनट हो जाएँगे तो उसके बाद में हाँ यहाँ पे हम इसको अपनी मनपसंद के अनुसार पीसेस में कट कर लेंगे। तो साइज़ अपने हिसाब से छोटी या बड़ी आप इसके अंदर कैसे भी कर सकते हैं। इसे हमें साइड में रख लेना है, तब तक हम कर लेते हैं आगे की तैयारी। तो यहाँ पे मैंने एक पैन के अंदर लिया है दो से तीन चम्मच यहाँ पे तेल। जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम डालेंगे इसके अंदर यहाँ पे एक चम्मच भर के अदरक लहसुन बारीक चॉप किया हुआ। गैस की फ्लेम को हम मीडियम में रखेंगे और मीडियम फ्लेम पे इनको हमें हल्का सा पकाना है, बस इनका कच्चापन निकल जाए। फिर हम डालेंगे इसके अंदर यहाँ पे हरी मिर्च। तो स्लाइसेस में कटी हुई यहाँ पे मैंने एक हरी मिर्च ली है, इसको भी हम कुछ सेकंड के लिए इनके साथ में पका लेंगे। और फिर हम डालेंगे इसके अंदर यहाँ पे प्याज। तो प्याज आप देख सकते हैं थोड़ा मोटा ही करके हम इसके अंदर डालेंगे, ज़्यादा भी नहीं पकाएँगे इनको, बस हल्का सा इनको हमें पकाना है कुछ सेकंड के लिए। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट करके हमें ये भी बताइएगा कि आप ये रेसिपी कौन सी जगह से देख रहे हैं। फिर हम डालेंगे इसके अंदर यहाँ पे शिमला मिर्च और टमाटर। तो टमाटर के यहाँ पे मैंने बीज को हटा दिया है, इन्हें हम मिलाना है और एक मिनट के लिए इन सभी को हमें अच्छे से एक बार पका लेना है। फिर हम डालेंगे इसके अंदर यहाँ पे दो चम्मच भर के सोया सॉस, साथ ही में एक चम्मच यहाँ पे मैं रेड चिली सॉस डाल रही हूँ। अगर तीखा खाना पसंद कर हैं तो आप इसके अंदर दो चम्मच भी डाल सकते हैं। और दो चम्मच मैं इसके अंदर डाल रही हूँ यहाँ पे टमेटो सॉस।
तो ये मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो यहाँ पे मैंने टमाटो सॉस का ज़्यादा इस्तेमाल किया है। अगर बड़ों के लिए बना रहे हैं तो आप रेड चिली सॉस का ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं। सभी को हमें अच्छे से मिलाना है। एक मिनट के लिए सभी को हमें पका लेना है। एक मिनट के बाद में हम इसके अंदर डाल देंगे यहाँ पे पानी, यानी एक चौथाई कप के करीबन यहाँ पे मैंने पानी का इस्तेमाल किया है। बस इससे ज़्यादा यहाँ पे हमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। और अभी आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया से ये पक चुके हैं, काफ़ी थिक भी हो चुके हैं। तो इनको हम साइड में रख देखते हैं, तब तक हम आगे की तैयारी कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने जो सूजी बाइट ली थी तो उनके चारों तरफ मैंने अच्छे से चावल का आटा लगा दिया है। अब यहाँ पे हमें एक पैन लेना है, पैन के चारों तरफ अच्छे से हमें तेल लगा देना है और तेल के ऊपर यहाँ पे हमें एक एक बाइट्स को रख देना है और इनको हमें दोनों साइडों से अच्छे से साइडों से क्रिस्पी होने तक इनको हमें पका के तैयार कर लेना है। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम में रखना है। जब ये दोनों साइडों से अच्छे से गोल्डन हो जाएंगे तो यहाँ पे हमें गैस को बंद कर देंगे।
सभी सूजी बाइट्स को हमें पैन के अंदर डाल देना है। गैस को हम ऑन कर लेंगे और गैस की फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे। सभी को हमें अच्छे से इसको मिला लेना है। फिर हम डालेंगे इसके अंदर यहाँ पे हरे प्याज। इससे मंचूरियन के अंदर बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। साथ ही मैं डालूंगी इसके अंदर यहाँ पे सफ़ेद तिल। अगर है तो आप इसके अंदर ज़रूर डालिएगा, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। बारीक कटा हुआ इसके अंदर हम हरा धनिया डाल देंगे। अब ये देखिए बहुत ही बढ़िया हमारा सूजी मंचूरियन है वो बनके तैयार हो चुका है। तो आप इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा। और आज का ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। और अभी तक पेज को फॉलो नहीं किया तो जाके बार पेज को ज़रूर से फॉलो करिएगा, क्योंकि ऐसे मैं रोज़ अच्छी अच्छी रेसिपी शेयर करती रहती हूँ।